हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Facebook ads के बारे में। Facebook ads क्या होते हैं, आपके बिजनेस के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, बेसिक से लेकर एडवांस तक हम Facebook ads को सीखने वाले हैं। ये थोड़ी सी लंबी वीडियो होने वाली है, 40-45 मिनट से लेकर एक घंटे तक ये वीडियो होगी, लेकिन इसके अंदर आप स्टार्टिंग से लेकर एंड तक सभी चीज़ें आप सीखने वाले हैं जो भी Facebook ads चलाने के लिए ज़रूरी हैं। तो चलिए बिना देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपको ऑलरेडी पता है, सबसे पहले हम बात करते हैं Facebook ads क्या होते हैं। फेसबुक को आप यूजुअली आप यूज़ करते होंगे, जब भी हम फेसबुक को स्क्रॉल करते हैं मोबाइल के अंदर या फिर आप डेस्कटॉप के अंदर कहीं भी आप स्क्रॉल करते हैं, यूज़ करते हैं, तो आपको कुछ ऐड आती हैं। ऐड कौन सी होती है हम पता कैसे लगाएंगे कि ऐड कौन सी होती है, जिनके ऊपर स्पॉन्सर्ड लिखा होता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिनके ऊपर स्पॉन्सर्ड लिखा होता है वो हमारी होती हैं Facebook ads. जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये दो हमारे पास में ऐड हैं स्पॉन्सर्ड, कोमो सीआरएम, और अगर हम ऊपर आकर इस कंपनी किडोलो जो भी एक कंपनी है किड्जोलॉजी, तो यहाँ पर स्पॉन्सर्ड लिखा हुआ है, यानी कि ये क्या है, ये हमारी है Facebook ads. बाकी जो हम पोस्ट देखते हैं वो या तो ग्रुप की पोस्ट होती है या फिर किसी फेसबुक पेज की पोस्ट होती है या फिर किसी प्रोफाइल की पोस्ट होती है। अब फेसबुक जो एड्स हैं वो आप समझ गए कि Facebook ads क्या होती हैं। अब बात करते हैं कि Facebook ads चलाने की क्या ज़रूरत है, इंपॉर्टेंस क्या है Facebook ads की। तो जैसा कि आपको पता है, फेसबुक जो है इंडिया के अंदर काफ़ी, इंडिया क्या वर्ल्ड के अंदर काफ़ी पॉपुलर है। अगर आप अपने कस्टमर तक पहुंचना चाहते हैं तो Facebook ads ज़रूरी है। और जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, यहाँ पर ये नवंबर का डाटा है। Facebook ads जो है वो तीसरे नंबर के ऊपर सबसे ज़्यादा यूज़ की गई वेबसाइट है हमारे पास में। पांचवें नंबर के ऊपर इंस्टाग्राम है। अब Facebook ads जो इंस्टाग्राम ऐड है वो भी फेसबुक के ही प्लेटफॉर्म से चलाए जाते हैं, क्योंकि जो इंस्टाग्राम है वो भी मेटा की कंपनी है और फेसबुक जो है वो भी मेटा की कंपनी है। तो ये दोनों जो ऐड हैं वो सभी हमारी एक ही जगह से चलाई जाएंगी। तो इसलिए जो आपके कस्टमर हैं या फिर आपके जो भी चीज़ आप प्रमोट करना चाहते हैं, जो लोग हैं, विजिटर हैं, वो फेसबुक और इंस्टाग्राम जो हमारा प्लेटफॉर्म है इसके ऊपर अवेलेबल हैं। तो इसलिए हमारे लिए फेसबुक हमारे बिजनेस के लिए या फिर अगर हमारा इंडिविजुअल बिजनेस है तो उसके लिए भी Facebook ads चलाना काफ़ी ज़रूरी है। अब Facebook ads चलाने की रिक्वायरमेंट क्या है? Facebook ads चलाने के लिए सबसे पहले हमारे पास में एक प्रोफाइल होनी चाहिए जो कि हमारे नेम से होगी, और दूसरा हमारे पास में फेसबुक का पेज होना चाहिए। फेसबुक के पेज और प्रोफाइल में क्या डिफरेंस है? सिंपल एक बेसिक डिफरेंस है। जो प्रोफाइल है वो हमारी होगी, कोई भी पर्सन अगर किसी को भी फेसबुक यूज़ करनी है तो उसके लिए फेसबुक प्रोफाइल का होना ज़रूरी है, फेसबुक के ऊपर अकाउंट बनाना ज़रूरी है। अब फेसबुक के ऊपर जो भी अकाउंट बनेगा वो एक पर्सन के नेम से बनेगा। अकाउंट जो फेसबुक अकाउंट है वो कभी भी एक कंपनी का अकाउंट नहीं हो सकता, क्योंकि कंपनी का जो है वो कंपनी का बनेगा फेसबुक पेज। एक पर्सन का फेसबुक पेज बन सकता है, लेकिन एक बिजनेस प्रोफाइल, एक जो बिजनेस है उसका पेज ही बनेगा, ना कि प्रोफाइल बनेगी। तो इसके लिए आपको सबसे पहले एक फेसबुक अकाउंट जो कि आपके पास में ऑलरेडी होगा, उसके बाद में हमारे रिक्वायरमेंट होगी फेसबुक, फेसबुक पेज की, उसके बाद में हमें रिक्वायरमेंट होगी एक एड अकाउंट की। ये तीन चीज़ों की हमें रिक्वायरमेंट है। तो स्टेप बाय स्टेप हम सारी चीज़ों को समझते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि जो भी आपको ये चीज़ें हैं यहाँ पर, अब हम आते हैं इन नाइन डॉट्स के ऊपर। जैसे ही मैं इन नाइन, नाइन डॉट्स के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिलेंगी जो कि सारी चीज़ें फेसबुक प्लेटफॉर्म के अंदर अवेलेबल हैं और उन चीज़ों को आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि इवेंट है, फ्रेंड है, ग्रुप है, ग्रुप को या फेसबुक, फेसबुक के अंदर आप यूज़ कर सकते हो। न्यूज़ फीड है या फिर आप फेसबुक पेज हैं हमारे, तो मार्केट पैलेस है, यानी कि ये सारी चीज़ें फेसबुक के फीचर हैं, इनको आप फेसबुक के अंदर यूज़ करते हो। उसके बाद में हमारा है एड्स मैनेजर। तो इस वीडियो के अंदर जो हमें रिक्वायरमेंट है, जैसे ही हम इन नाइन डॉट्स के ऊपर क्लिक करेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं मेनू का आइकन, हो सकता है ये अपडेट होने के बाद में आपको या तो यहाँ पर भी मिल सकता है लेफ्ट साइड के, या आप ये देखिए यहाँ पर सारी चीज़ें हैं। सी मोर के ऊपर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर और भी काफ़ी सारी चीज़ें, एड्स मैनेजर है, अगर हम और नीचे स्क्रॉल करते हैं तो पेजेस हैं। तो ये जो जितने भी फेसबुक के मोस्टली यूज्ड फीचर हैं वो सारे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। मेटा बिजनेस सूट है, प्रोफेशनल डैशबोर्ड है, जो इंपॉर्टेंट फीचर हैं वो यहाँ पर हमें मिल जाएंगे। अगर यहाँ पर नहीं मिलते हैं तो आप इन नाइन डॉट्स के ऊपर क्लिक करेंगे। आपको सबसे पहले हमें एक फेसबुक पेज बनाना है। जैसे ही मैं फेसबुक पेज के ऊपर क्लिक करता हूँ, इसको मैं ओपन करता हूँ। अगर आपको ऑलरेडी पेज बनाना आता है, अगर आपने बनाया हुआ है, तो आपका जो फेसबुक पेज है, जैसे हम पेजेस के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा पेज दिख जाएगा। अगर आपको पेज नहीं बना रखा है आपने अभी तक, तो आप सिंपल लेफ्ट साइड में यहाँ पर क्रिएट न्यू पेज के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम फेसबुक पेज बनाने का जो प्रोसेस है वो हमारा स्टार्ट हो जाएगा। और एक सिंपल प्रोसेस है, आपको फेसबुक पेज का नेम डालना है, कैटेगरी चूज़ करनी है और ये देखिए आप यहाँ पर नेम डालना है, कैटेगरी चूज़ करनी है और उसके बाद में आपको नॉर्मल बायो डालनी है। और जैसे आप क्रिएट पेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो आगे का प्रोसेस आ जाएगा। उसमें आपको जो प्रोफाइल फोटो है वो अपलोड करनी है और कवर फोटो अपलोड करनी है। इसके साथ ही आपको अपने बिजनेस की डिटेल, जैसे कि वेबसाइट है या फिर जो ओपनिंग हॉर्स हैं और बाकी जो डिटेल है वो सारी आपको फिल करनी है। जो भी डिटेल आपके पास में अवेलेबल है उन सभी डिटेल्स को आप ज़रूर फिल कर दीजिए। तो यहाँ पर मैं फेसबुक पेज नहीं बनाऊँगा, ऑलरेडी मेरे पास में पेज है तो मैं उसी पेज का यूज़ करूँगा।
अब आपको क्या करना है, पेज आपने बना लिया है। फेसबुक पेज बनाने के बाद में हमें क्या करना है, हमें ऐड अकाउंट की रिक्वायरमेंट होगी, तो हमें ऐड अकाउंट बनाना है। तो अब हम क्या करेंगे, हम स्क्रॉल करेंगे। जैसे हम स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर हमें एड्स मैनेजर, प्रोफेशनल सर्विसेज के अंदर हमें यहाँ पर एड्स मैनेजर दिखाई देता है। वहीं पर आप लेफ्ट साइड में भी देख सकते हैं, तो हमें एड्स मैनेजर के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही हम एड्स मैनेजर के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारा जो एड्स मैनेजर है वो ओपन हो जाएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम अकाउंट बना रहे हैं तो ये आपसे टर्म और कंडीशन एक्सेप्ट करवाएगा। आपको सिंपल प्रोसेस सिंपल है, जस्ट आपको एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करना है। जो भी चीज़ें हैं उनको आप एक्सेप्ट करेंगे तो आपका जो डैशबोर्ड है वो आ, आ जाएगा। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ये हमारा डैशबोर्ड आ चुका है। ये मेरा ऐड अकाउंट है। यहाँ पर मैं जो ऐड अकाउंट है उसको दूसरा ऐड अकाउंट यहाँ पर मैं चूज़ कर लेता हूँ जिससे कि मैं बनाने वाला हूँ। तो जैसे ही आप ऐड एड्स मैनेजर के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। सबसे पहले हम इस इंटरफेस को समझते हैं। सबसे ऊपर हमारा कैंपेन, जहाँ पर आप देख सकते हैं कैंपेन के सामने हमारे ऐड अकाउंट का नाम लिखा है। यहाँ पर रिफ्रेश का बटन है, रिव्यू पब्लिश, यहाँ पर डेट है। इसके साथ ही कैंपेन, एड सेट और एड्स, इन ये एक कैंप जो Facebook ads बनाने के तीन लेवल है, इनको हम आगे सीखने वाले हैं। उसके बाद में हमें क्रिएट का बटन ऑप्शन अवेलेबल है, बाकी ऑप्शंस आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके नीचे जो भी हम कैंपेन बनाएंगे उन सभी की डिटेल आपको यहाँ पर दिखाई देंगी, तो वो हम कैंपेन बनाने के बाद में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें जो कैंपेन बनाने के लिए हमें क्या करना है, सिंपल क्रिएट बटन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे हम क्रिएट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जो डिटेल है वो आ जाएंगी। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, चूज एक कैंपेन ऑब्जेक्टिव। सबसे पहले कैंपेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, इजी लैंग्वेज के अंदर मैं आपको बताऊं तो जो कैंपेन ऑब्जेक्टिव है वो हमारा गोल होता है, यानी कि हम उस ऐड को चलाकर, उस ऐड को रन करके हम क्या गोल अचीव करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मेरा लोकल स्टोर है तो मैं चाहूँगा कि जो विजिटर हैं, जो भी आसपास के जो भी ऐड देखता है वो मेरे शॉप के ऊपर आए, मेरे स्टोर के ऊपर आए। वहीं पर अगर मैं कोई प्रोडक्ट सेल करता हूं तो मैं चाहूँगा कि मेरी वेबसाइट के ऊपर आए और उस प्रोडक्ट को परचेज करे। अगर मान लीजिए मैं कोई सर्विस सेल करता हूं तो मैं चाहूँगा कि जो यूज़र है वो मुझे अपना फ़ोन नंबर और इंक्वायरी जनरेट करे ताकि मैं उसको कॉन्टैक्ट कर पाऊँ और अपनी सर्विसेज को सेल कर पाऊँ। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं। या फिर हम ये भी कर सकते हैं, अगर मान लीजिए मैंने कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है तो मैं चाहूँगा कि एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर जो ऑडियंस है वो मेरे प्रोडक्ट के बारे में ज़्यादा जाने, यानी कि ज़्यादा अवेयर हो उस चीज़ के बारे में। तो ये हमारे गोल हैं। अब इन्हीं के बेसिस के ऊपर हमें कैंपेन का ऑब्जेक्टिव चूज़ करना है।
अब जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ पर आपको सिंपल ऑब्जेक्टिव दिखाई देंगे, कैंपेन के ऑब्जेक्टिव अवेयरनेस है, ट्रैफिक है, इंगेजमेंट है, लीड्स है, ऐप प्रमोशन है और हमारा सेल्स है। अब अवेयरनेस कब यूज होगा हमारा, जैसे ही हम अवेयरनेस के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपको दिखाई देगा कि अवेयरनेस के अंदर हमें रीच, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अगर आपको अपनी ऐड दिखानी है तो हमें अवेयरनेस चूज करना है। उसके बाद में ब्रांड अवेयरनेस, यानी कि ऐसे लोग जो हमारी एड्स को याद रखेंगे। अगर आपको रीच और ब्रांड अवेयरनेस के बीच में डिफरेंस का पता करना है क्या डिफरेंस है, तो उसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पर क्या रीच का मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारी एड दिखाई जाएगी और ब्रांड अवेयरनेस के अंदर ऐसे लोगों को दिखाई जाएगी जो हमारी एड को याद रखेंगे, ऐसे लोगों तक हमारी एड दिखाई जाएगी। वहीं पर वीडियो व्यूज़ के अंदर ऐसे लोगों को हमारी एड दिखाई जाएगी जो ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो को देखेंगे। स्टोर लोकेशन अवेयरनेस, जैसा कि मैंने बताया था, मैं चाहूँगा कि जो लोकल के अंदर मेरा स्टोर है वहाँ पर उस फिजिकल स्टोर के ऊपर लोग आएँ और उसके बारे में लोगों को अवेयर करना है कि यहाँ पर मेरी शॉप है, तो उसके लिए हमें स्टोर लोकेशन अवेयरनेस का ऐड चलाना पड़ेगा। सिमिलर हमारा ट्रैफिक का ऐड है, अगर हमारे पास में वेबसाइट है और हम चाहते हैं कि हमारी वेबसाइट के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा लोग विजिट करें, वो हमें ट्रैफिक का कैंपेन हमें चूज़ करना पड़ेगा। ट्रैफिक के कैंपेन के अंदर हम क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं और ये किसके लिए अच्छा है, तो हमें लिंक क्लिक, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो भी हमने लिंक दिया है उसके ऊपर क्लिक करेंगे। लैंडिंग पेज व्यूज़, ये क्या है, ये हमारे ऑप्टिमाइजेशन के गोल हैं, यानी कि जो भी हम कैंपेन बनाएंगे ट्रैफिक के अंदर हमें मोर ऑप्शन चूज, चूज करने पड़ेंगे जो कि हमारे ये ऑप्शन अवेलेबल हैं। हम चाहेंगे ट्रैफिक के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा जो ट्रैफिक है वो हमारे व्हाट्सअप के ऊपर आए या फिर ज़्यादा से ज़्यादा लोग कॉल्स के ऊपर आए। तो बाकी यहाँ पर जो ट्रैफिक का कैंपेन है वो मेन दो चीज़ों के लिए आप रन कर सकते हैं, लिंक क्लिक और लैंडिंग पेज व्यूज़। अगर आपको मैसेंजर और व्हाट्सअप के लिए या फिर कॉल के लिए आपको एड रन करनी है तो लीड्स के अंदर हमारा कैंपेन ऑब्जेक्टिव अवेलेबल है जिसको हम अभी डिस्कस करेंगे। अब हमारा आता है इंगेजमेंट। इंगेजमेंट का है, इंगेजमेंट का सिंपल मीनिंग है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग, हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारी पोस्ट के ऊपर इंगेज करें, हमारे पेज के ऊपर इंगेज करें, या फिर जो भी जिस भी चीज़ को हम एडवर्टाइज कर रहे हैं उसके ऊपर इंगेजमेंट करें। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए हम किसी फेसबुक पोस्ट को हम चाहते हैं कि लोग उसके ऊपर लाइक करें, कमेंट करें, उसको शेयर करें, तो हम उस फेसबुक पोस्ट की ऐड चलाएंगे। सेम हम वीडियो व्यूज़ के लिए हम कर सकते हैं, हम चाहेंगे कि एक वीडियो जो भी हमारी वीडियो है उसके ऊपर लोग इंगेजमेंट करें, तो हम वीडियो व्यूज़ जो इंगेजमेंट की ऐड चलाएंगे और उसके अंदर हम वीडियो को चूज़ करेंगे। आपको यहाँ पर डिफरेंस समझना पड़ेगा। अवेयरनेस के अंदर भी हमारा वीडियो व्यूज़ अवेलेबल है और हमारा इंगेजमेंट के अंदर भी वीडियो व्यूज़ अवेलेबल है, तो दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है। अवेयरनेस के अंदर ऐसे लोगों को ऐड दिखाई जाएगी जो हमारे ब्रांड को लेके अवेयर हों, जबकि इंगेजमेंट के अंदर जो फोकस रहेगा वो रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उस पर्टिकुलर वीडियो के ऊपर इंगेज करें। अवेयरनेस के अंदर फोकस हमारा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ऐड दिखाने में रहेगा, ना कि इंगेजमेंट करने में। तो सेम उसके बाद में आता है हमारा लीड्स का ऑब्जेक्टिव। अब लीड्स का ऑब्जेक्टिव हमें, जैसे हम लीड्स का ऑब्जेक्टिव चूज़ करते हैं तो लीड का मतलब होता है कि साम जो भी जिस भी ऑडियंस को हम ऐड दिखा रहे हैं वो ऑडियंस हमें कोई ना कोई अपना डाटा कलेक्ट करते हैं, हम वो कोई ना कोई डाटा हमें प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि नेम है, फ़ोन नंबर है, या फिर ईमेल आईडी है, या फिर कोई भी अदर डाटा जिससे कि हम उसको एज ए लीड मानते हैं और उसको हम कॉन्टैक्ट करते हैं। तो लीड के अंदर हमारा क्या है, इंस्टेंट फॉर्म। इंस्टेंट फॉर्म का मतलब है कि जैसे ही कोई हमारी ऐड को देखता है और हमारी ऐड के ऊपर क्लिक करता है तो उसके सामने एक फॉर्म ओपन होगा और जिसको फिल करने के बाद में उस कस्टमर की डिटेल हमारे पास में आ जाएगी। सिमिलर हमारा मैसेंजर का होगा, जैसे ही किसी यूज़र को हमारी ऐड दिखाई देती है और वो उसके ऊपर सेंड मैसेज के ऊपर क्लिक करता है तो हमारे पास में उसका मैसेज आ जाएगा और हम और हम कस्टमर से चैटिंग करके जो भी हमें बात करनी है, जो भी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन लेनी है, वो सारी चीज़ें हम वहाँ पर कन्वर्सेशन कर सकते हैं। उसके बाद में हमारा है कन्वर्जन का। तो कन्वर्जन का हमारा खासकर वेबसाइट के लिए ज़रूरी होता है, जैसे कि हमने वेबसाइट के अंदर एक फॉर्म बना रखा है जिसको सबमिट कर, जिसको हम रजिस्टर करवाएंगे एक वेबिनार के लिए या फिर किसी सर्विस के लिए या, या फिर किसी भी टाइप का हमारा फॉर्म हो सकता है या फिर कोई एक्शन हो सकता है जिसको हम एज ए कन्वर्जन काउंट करेंगे। सेम हमारा कॉल का है, तो हम चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमें कॉल करें, हमारे बिजनेस को कॉल करें, जो भी हमारा बिजनेस है उसके रिलेटेड। तो यहाँ पर मैंने बताया था कि अगर आपको ट्रैफिक का ऐड चलाना है उसके अंदर आपको कॉल या फिर आप मैसेंजर व्हाट्सएप का यूज़ ना करें, उस चीज़ को आप लीड के अंदर कर सकते हैं। यहाँ पर अब मैसेंजर या फिर जो कॉल्स का ऑप्शन है यहाँ पर अवेलेबल है। अब हमारा जो नेक्स्ट कैंपेन ऑब्जेक्टिव है वो हमारा है ऐप प्रमोशन का। ऐप प्रमोशन का सिंपल है, दो ऑब्जेक्टिव इसके अंदर है, ऐप इंस्टॉल का है और ऐप इवेंट का है। दो इवेंट इसके अंदर या फिर आप ऑप्टिमाइजेशन इवेंट इनको कह सकते हैं, ये दो यहाँ पर अवेलेबल हैं। अगर आपको अपनी ऐप का प्रमोशन करना है तो आपके लिए ऐप के इंस्टॉल इंक्रीज करने हैं तो आपको ऐप प्रमोशन का ऑब्जेक्टिव चूज करना है और इसको लेके आपको ऐड बनाना है। अब अगला जो हमारा है वो है सेल्स का। अब सेल अगर मान लीजिए सेल्स का जो कैंपेन ऑब्जेक्टिव है ये आपको कब चूज़ करना है, जब आप कोई भी चीज़ को ऑनलाइन सेल करते हैं तो फेसबुक आपको क्या करना है कि जो सेल्स का कैंपेन है वो चूज़ करना है। ये हमारा किस चीज़ के लिए अच्छा है, कन्वर्जन के लिए, कैटलॉग सेल्स के लिए, या फिर मैसेंजर, इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप या फिर कॉल्स के लिए। तो ये सभी चीज़ें हैं। खासकर ये जो हमारा यूज़ होता है ये हमारा वेबसाइट को लेके, हम अगर मान लीजिए हमारे पास में ई कॉमर्स की वेबसाइट है या फिर कोई भी अदर टाइप की वेबसाइट है जिसके ऊपर हम कोई भी चीज़ें सेल करते हैं तो वहाँ पर हमें सेल्स का जो कैंपेन है वो चूज़ करना है। अब इन सभी के अंदर हमने सभी कैंपेन ऑब्जेक्टिव को देखा और इनके अंदर डिफरेंस क्या है। सिंपल डिफरेंस है, फेसबुक के पास में बहुत सारा डाटा है। अब जो भी हम कैंपेन ऑब्जेक्टिव चूज़ करेंगे फेसबुक हमारे ऐड को उसी के अकॉर्डिंग ऑप्टिमाइज करेगा और ऐसे लोगों को दिखाएगा कि जो भी हमने एक्शन चूज़ किया, जो हमने गोल चूज़ किया है, जो लोग उस गोल को कंप्लीट करेंगे उन लोगों को फेसबुक हमारी ऐड दिखाएगा। जैसे कि अगर हम लीड की बात करें और इंस्टेंट फॉर्म अगर हम चूज़ करते हैं तो फेसबुक हमारी ऐड को ऐसे लोगों को दिखाएगा जो कि हमारे फॉर्म को कंप्लीट करेंगे। अगर ट्रैफिक की ऐड का हम एग्जाम्पल लें तो फेसबुक ऐसे लोगों को हमारी ऐड दिखाएगा जो ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारी वेबसाइट का जो लिंक है उसके ऊपर क्लिक करेंगे, क्योंकि फेसबुक के पास में बहुत सारा डाटा अवेलेबल है। अगर हम अवेयरनेस की बात करें तो अवेयरनेस के अंदर हमारा जो ऑप्टिमाइजेशन इवेंट है वो हमारा है ब्रांड अवेयरनेस। अब ब्रांड अवेयरनेस अगर हम चूज करते हैं, पहले क्या था जो ओल्ड, अगर मैं आपको दिखाऊं, अगर हम ओल्ड कैंपेन ऑब्जेक्टिव को देखें तो हमारे कैंपेन ऑब्जेक्टिव कुछ इस टाइप से दिखाई देते थे। अवेयरनेस है हमारा, कंसिडरेशन है और कन्वर्जन है। ये एक फनल के टाइप में है कि अवेयरनेस, अगर आपको ब्रांड अवेयरनेस, अगर अपने ब्रांड की अवेयरनेस इंक्रीज करनी है तो आपको ब्रांड अवेयरनेस चूज करना है। अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ऐड दिखानी है तो आपको रीच चूज करना है। वहीं पर अगर आप नए कैंपेन के अंदर ये ऑप्शन देखेंगे तो आपको अवेयरनेस चूज करना है। अवेयरनेस के अंदर आपको दो ऑप्शन अलग से दिखाई देंगे, रीच और अवेयरनेस का, जो कि हम इस वीडियो के अंदर आगे देखने वाले हैं। सिमिलर हमारा जो ट्रैफिक का कैंपेन है वो यहाँ पर है, एंगेजमेंट है, ऐप इंस्टॉल है, वीडियो व्यूज़ है। अब वीडियो व्यूज़ जो हमारा ऑब्जेक्टिव है ये हमारा दो जगह शिफ्ट हो चुका है, जो कि आपको अवेयरनेस के अंदर भी मिलेगा और आपको इंगेजमेंट के अंदर भी मिलेगा। दोनों जगह आपको ये कैंपेन ऑब्जेक्टिव मिलेगा। हमारा लीड जनरेशन का है, मैसेज का है, मैसेज का जो ऑब्जेक्टिव है वो हमारा लीड जनरेशन के अंदर चला गया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इंगेजमेंट के अंदर भी मैसेज का आपको मिलेगा और लीड जनरेशन के अंदर भी आपको मिलेगा। जो लीड जनरेशन का जो ऑब्जेक्टिव था उसका नेम चेंज करके इन्होंने खाली लीड्स कर दिया है। उसके बाद में हमारा जो कन्वर्जन है, कन्वर्जन का जो नेम है वो इन्होंने चेंज करके हमारा सेल्स कर दिया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और जो हमारा स्टोर ट्रैफिक है वो कन्वर्जन की बजाय जो हमारा सेल, जो स्टोर ट्रैफिक का वो कन्वर्जन की बजाय हमारा अवेयरनेस के अंदर आपका चला गया, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये हमारे पुराने कैंपेन ऑब्जेक्टिव हैं और जो नए कैंपेन ऑब्जेक्टिव हैं वो जस्ट मैंने अभी आपको बताए। अब हमें क्या करना है, कोई भी एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए मैं ऐड बना लेता हूँ अवेयरनेस की, मेरे को अपने ब्रांड को लेके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ऐड हमें दिखानी है और हम यहाँ पर चूज़ करते हैं रीच का और नेक्स्ट के ऊपर कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो हमारा ऐड है वो बनने की प्रोसेस हमारी स्टार्ट हो जाएगी। अब फेसबुक के अंदर जो एड्स की हायरार्की है, जो कैंपेन बनाने का प्रोसेस है, वो तीन स्टेप के अंदर होता है। सबसे पहला है हमारा कैंपेन, उसके बाद में हमारा एड सेट और तीसरा है हमारा एड। आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, सबसे ऊपर कैंपेन है, दूसरे नंबर के ऊपर हमारा एड सेट है और तीसरे नंबर के ऊपर हमारा एड है। तो तीनों लेवल के ऊपर अलग अलग सेटिंग्स होते हैं। जो कैंपेन लेवल की सेटिंग्स होती हैं वो आपको कैंपेन के अंदर मिलेंगी, जो एड सेट लेवल की सेटिंग्स होती हैं वो आपको एड सेट लेवल के ऊपर, और जो हमारी एड लेवल की सेटिंग होती है वो आपको एड लेवल के ऊपर मिलेंगी। तो कैंपेन लेवल के ऊपर आप देख सकते हैं कि हमें जो कैंपेन का ऑब्जेक्टिव यानी कि गोल है वो हमें चूज करना है। ए बी टेस्टिंग आपको अवेलेबल मिलती है यहाँ पर, और एडवांटेज कैंपेन बजट है। ए बी टेस्टिंग का मतलब है कि हम दो कैंपेन के अंदर या फिर मल्टीपल कैंपेन के अंदर चीज़ों को, मल्टीपल एड के अंदर, सॉरी कैंपेन एक ही रहेगा हमारा, उस एक कैंपेन के अंदर हम मल्टीपल एड बना सकते हैं और वहाँ पर हम टेस्ट कर सकते हैं कि कौन सा जो एड है वो बेटर परफॉर्म करता है। इस चीज़ के बारे में मैं डिटेल के अंदर आने वाले टाइम में वीडियो बनाऊंगा, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। उसके बाद में हमारा है एडवांटेज कैंपेन बजट। अगर मैं इसको शॉर्ट में बताऊं तो ये भी हमारा ए बी टेस्टिंग की तरह ही होता है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस इसके अंदर होता है। इसके अंदर भी हम मल्टीपल एड सेट बनाते हैं। तो हमारा यहाँ पर अगर मैं आपको हायरार्की बताऊँ तो सबसे ऊपर हमारा एक कैंपेन होता है, उसके नीचे हम मल्टीपल एड्स बना सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं हम मल्टीपल एड्स बना सकते हैं और एक एड सेट के अंदर हम एड्स बनाएंगे। तो आप यहां पर देख सकते हैं एडवांटेज कैंपेन बजट को मैं किसी और वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करूंगा। अगर इस वीडियो के अंदर हम एक्सप्लेन करेंगे तो ये वीडियो थोड़ी सी ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगी। अब हम आते हैं जो हमने कैंपेन के ऊपर हमें जो सेटिंग्स करनी है, उनमें सबसे इंपॉर्टेंट है हमारा कैंपेन ऑब्जेक्टिव। बाकी की जो सेटिंग्स है वो हमारी सेम रहेंगी। तो हमने कैंपेन ऑब्जेक्टिव अवेयरनेस सेलेक्ट किया क्योंकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हमारी एड दिखाना चाहते हैं। उसके बाद में हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम नेक्स्ट के ऊपर आते हैं तो हमारी जो एड सेट लेवल की सेटिंग्स है वो यहाँ पर आ जाती हैं। सबसे ऊपर हमें अपने एड सेट का नेम डालना है। उसके बाद में हमें ये देखिए, आप देख सकते हैं अवेयरनेस हमारा है। अब परफॉर्मेंस का गोल हमें यहाँ पर चूज करना है। तो यहाँ पर हमें जैसे हम क्लिक करेंगे तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें ऑप्शन मिलते हैं मैक्सिमाइज रीच ऑफ एड्स, यानी कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हमारी जो है वो एड्स दिखानी है। Maximise number of impression, impression का मतलब है कि कितनी बार हमारी एड दिखाई गई। यहाँ पर आप देख सकते हैं we will try to show your ads to people as many times as possible, यानी कि जो रीच के अंदर हमारा क्या होगा, एक पर्सन को जो एड है वो एक बार दिखाई देगी, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वहां पर हमारी एड दिखाई जाएगी। और इंप्रेशन के अंदर क्या होगा, यानी कि हमारी एड जो है वो ज़्यादा बार दिखाई देगी, यानी कि एक, एक पर्सन को हमारी मल्टीपल एड दिखाई दे सकती है। वहीं पर मैक्सिमाइज एड रिकॉल लिफ्ट, यानी कि हमारी जो एड है वो ऐसे लोगों को दिखाई जाएगी कि जो ज़्यादा से ज़्यादा हमारी एड को याद रखें, ऐसे मैक्सिमम लोगों को हमारी एड दिखाई जाएगी। उसके बाद में हमारा वीडियो व्यू के गोल है, यानी कि ऐसे लोगों को हमारी एड जो वीडियो है, ये जो भी हम वीडियो डालेंगे वो ऐसे लोगों को दिखाई जाएगी जो ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह सेकेंड तक हमारी वीडियो को देखें थ्रू प्ले के अंदर। और जो maximum maximise two second continuous video views का है कि हमारी एड, हमारी जो एड है, जो एड के अंदर जो हमने वीडियो एड डाली है उसको दो सेकंड तक हमारी वीडियो को देखें। अगर आप थ्रू प्ले और थ्रू प्ले के बारे में और ज़्यादा डिटेल में जानना चाहते हैं या फिर एड रिकॉल लिफ्ट के बारे में ज़्यादा डिटेल में जानना चाहते हैं तो मैंने ऑलरेडी एक प्लेलिस्ट बनाई है, उसके अंदर इन सभी टॉपिक को अलग से डिटेल के अंदर कवर किया है, वहाँ पर आप देख सकते हैं।
अब हमें क्या करना है, फेसबुक पेज को चूज़ करना है। यहाँ पर हम देख सकते हैं अपने फेसबुक पेज को यहाँ पर चूज़ करेंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे तो हम फेसबुक पेज यहाँ पर चूज कर सकते हैं। अगर आपके पास में फेसबुक पेज नहीं है तो प्लस के सिंबल के ऊपर आप क्लिक करके फेसबुक पेज हम बना सकते हैं। बिड कंट्रोल का जो ऑप्शन है उसको आप एज it is रहने देना है, इसको हम आगे आने वाले टॉपिक्स के अंदर कवर करेंगे। और उसके बाद में सी मोर डिटेल के ऊपर हम क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फ्रीक्वेंसी कैप यानी कि अगर हम रीच का ऑब्जेक्टिव चूज करते हैं, यानी कि हमने ब्रांड जो ऑब्जेक्टिव हमारा है वो रहेगा अवेयरनेस का, उसके अंदर जो परफॉर्मेंस गोल है वो हमारा मैक्सिमाइज जो रीच का हमने चूज किया है। और यहाँ पर हम फ्रीक्वेंसी सेट कर सकते हैं। फ्रीक्वेंसी क्या कैप क्या होती है कि एक पर्सन को हमारी एड कितनी बार दिखाई जाएगी। तो हमारी जो डिफ़ॉल्ट है वो हमारी है एक पर्सन को हमारी एड सात दिन के अंदर एक बार दिखाई जाएगी। इंप्रेशन का मतलब है कि कितनी बार दिखाई जाएगी, यानी कि वो एड दिखाई जाएगी। तो एक, एक बार दिखाई जाएगी और सात दिन के अंदर हमारी जो एड है वो एक बार दिखाई जाएगी। हमें कब पैसे देने होंगे? जब हम इंप्रेशन, इंप्रेशन जब भी हमारी एड के ऊपर इंप्रेशन होगा तब हमें पैसे चार्ज करने हैं। डिलीवरी टाइप हमारी स्टैंडर्ड रहेगी जिसको हम एडिट नहीं कर सकते। पहले इसको हम एडिट कर सकते थे लेकिन ये काफ़ी पुराना अपडेट है, फेसबुक ऑटोमेटिक इसको डिलीवरी करेगा। अब हम नीचे स्क्रॉल करते हैं, डायनामिक क्रिएटिव को आपको ऑफ रहने देना है। उसके बाद में हमारा ऑप्शन आता है बजट एंड शेड्यूल। यहाँ पर हमें अपने जो कैंपेन है उसका हमें बजट चूज़ करना है, यानी कि हम कितने रुपए अपने कैंपेन के अंदर लगाना चाहते हैं वो आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। जो बजट है वो हमारा डेली और लाइफ टाइम बेसिस के ऊपर है, तो हाँ यहाँ पर हम दोनों तरह से अपने बजट को चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में हमारी स्टार्ट डेट है, हमें कब से ऐड को स्टार्ट करना है तो हम करंट की डेट सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में हमें एंड डेट का ऑप्शन मिलता है। हमें जैसे ही हम एंड डेट चूज़ करते हैं तो हम यहाँ पर एंड डेट डाल सकते हैं कि कब तक हमें अपने कैंपेन को रन करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी हम ऐड डालेंगे हम यहाँ पर ऐड कर, यहाँ पर हम अपनी डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में सी मोर ऑप्शंस के ऊपर क्लिक करते हैं तो हम ऐड को शेड्यूल भी कर सकते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन ऐड शेड्यूलिंग का ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। क्यों? क्योंकि scheduling is only available with life time budget. आप यहाँ पर देख सकते हैं लाइफ टाइम बजट हम चूज करेंगे तो यहाँ पर हम शेड्यूलिंग का जो ऑप्शन है वो हमारे सामने ओपन हो जाता है। शेड्यूलिंग के अंदर क्या होगा कि हम अपनी ऐड को शेड्यूल कर सकते हैं कि हमें जो अपनी ऐड है वो कब दिखानी है, तीन बजे दिखानी है, बारह बजे दिखानी है, हम यहाँ पर सेट कर सकते हैं। एक पर्टिकुलर आप यहाँ पर देख सकते हैं। और हम यहाँ पर रिमूव भी कर सकते हैं कि हमें संडे को ऐड नहीं दिखानी, बाकी जो डेज हैं उनको हमें दिखानी है। तो ऐसे आप शेड्यूल कर सकते हैं। जो भी पर्टिकुलर डे है और जो सेलेक्टेड हॉर्स हैं, यानी कि सिलेक्टेड जो भी टाइम होगा उसके अंदर हम अपनी ऐड को दिखा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ऐड शेड्यूलिंग को रिमूव कर देता हूँ और हमें बजट जो है मैंने लाइफ टाइम चूज़ किया है। तो इतने बजट के अंदर हमारी जो ऐड जो है, रीच जो है वो वन मिलियन, यानी कि वन मिलियन हमारे पीपल तक हमारी जो ऐड है वो दिखाई जाएगी। वन मिलियन से लेकर तीन मिलियन लोगों को हमारी ऐड दिखाई जाएगी। अब नीचे हम स्क्रॉल करते हैं।
अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारा है ऑडियंस, कैसे लोगों को हमें अपनी ऐड दिखानी है वो यहाँ पर हम चूज़ करेंगे। हमारी ऑडियंस क्या है, जो भी आपका प्रोडक्ट है, सर्विस है, या फिर जिस भी लोगों को आप ऐड दिखाना चाहते हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि मान लीजिए मेरे जो कस्टमर हैं वो दिल्ली के अंदर अवेलेबल हैं, तो हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे जो लोकेशन है। जैसे ही मैं एडिट के ऊपर क्लिक करता हूँ तो इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा और बताना चाहूँ, जब भी हम ऑडियंस के सेक्शन के अंदर आते हैं तो हमारे सामने दो ऑप्शन मिलते हैं, क्रिएट न्यू ऑडियंस और यूज, यूज सेव्ड ऑडियंस। तो यहाँ पर अगर हमने ऑलरेडी ऑडियंस बना रखी है, जो कि अगर आप नए हैं, पहली बार ऐड बना रहे हैं, तो हमने यहाँ पर ऐड नहीं बनाई होगी, तो हमें क्रिएट न्यू ऑडियंस के ऊपर ही क्लिक करना है और यहाँ पर हमें नीचे स्क्रॉल करना है। कस्टम ऑडियंस यानी कि ऑलरेडी अगर हमने कोई ऑडियंस बना रखी है तो वो यहाँ पर हम सर्च कर सकते हैं, जो कि हमने नहीं बनाई तो हम यहाँ पर कुछ भी नहीं डालेंगे। अब नीचे हम स्क्रॉल करते हैं और उसके बाद में हमारा ऑप्शन आता है लोकेशन का। लोकेशन के अंदर हमें यहाँ पर सर्च करना है कि मान लीजिए मेरे जो कस्टमर हैं, जहाँ पर भी आपके कस्टमर हैं वो हम यहाँ पर डाल सकते हैं। अगर दिल्ली के अंदर हैं तो हम यहाँ पर दिल्ली डाल सकते हैं, ये हमने डाला। तो जहाँ जहाँ हमारे कस्टमर अवेलेबल हैं, यानी कि जहाँ जहाँ हमें अपनी ऑडियंस को दिखानी है ऐड, वो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद में हमें ऑप्शन मिलता है पीपल लिविंग इन और रिसेंटली इन दिस लोकेशन. ये यहाँ पर हमें चार ऑप्शन अवेलेबल मिलते हैं। तो सबसे पहला है कि ऐसे लोगों को हमारी ऐड दिखाई जाएगी जो इस एरिया के अंदर रहते हैं, प्लस में इस एरिया के अंदर उन्होंने विजिट किया था, यानी कि अगर मान लो कोई ट्रैवल करता हुआ इस एरिया के अंदर आया था तो उसको भी हमारी ऐड दिखेगी, और जो लोग रहते हैं उनको तो दिखेगी ही दिखेगी। अब जो सेकंड ऑप्शन है इसके अंदर ऐसे लोगों को ऐड दिखेगी जो इस एरिया के अंदर रहते हैं, यानी कि जो दिल्ली के अंदर रहते हैं। और थर्ड ऑप्शन के अंदर ऐसे लोगों को ऐड दिखेगी people recently in this location, यानी कि जो रिसेंटली इस लोकेशन को विजिट करके गए हैं उसको ऐड हमारी दिखेगी। मान लीजिए कोई अगर बहादुरगढ़ से या फिर किस या फिर किसी दूसरी सिटी से अगर दिल्ली के अंदर आया है तो ऐसे लोगों को यहाँ पर हमारी ऐड दिखाई जाएगी। अब तीसरी लोकेशन जो है वो ऐसे लोगों को दिखाई जाएगी जो ट्रैवलिंग कर रहे हैं इस एरिया के अंदर। People who is most recent location is within the selected area but who is home is more than, यानी कि जो दिल्ली से जिनका घर 200 किलोमीटर से ज़्यादा है, ऐसे लोगों को हमारी ऐड यहाँ पर दिखाई जाएगी और करंटली वो इस एरिया के अंदर हैं। तो यहाँ पर मैंने सेलेक्ट किया जो इस एरिया के अंदर रहते हैं, तो हमने चूज़ किया दिल्ली को। यहाँ पर आप ब्राउज के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो आप कंट्री, ये सारी चीज़ें ऑप्शन आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप सर्च करके भी एरियाज़ को यहाँ पर डाल सकते हैं, या फिर आप लोकेशन को बल्क में भी ऐड कर सकते हैं। Add location in bulk, pin code के अकॉर्डिंग आपको बल्क के अंदर सेलेक्ट करना है। आपको हमें डालने हैं पोस्टल कोड मैं चूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पर जो भी हम कोड डाल लेंगे, पहले हमें कंट्री सेलेक्ट करनी है, उसके बाद में हमें यहाँ पर कोड डालने हैं उनके अकॉर्डिंग, या फिर हम सिटीज़ के नेम भी यहाँ पर डाल सकते हैं, जैसे कि दिल्ली या फिर गुड़गांव, जो भी नोएडा, जो भी हमारे सिटीज़ के नेम है वो यहाँ पर हम प्रॉपर डालेंगे और यहाँ पर हम ऐड कर देंगे।
उसके बाद में हमारी आती है एज। एज हमें क्या सेलेक्ट करनी है, जो भी हमारे कस्टमर की एज है। फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए हमें किड्स से रिलेटेड आइटम है, जैसे कि जो आपने वीडियो के स्टार्टिंग में देखा था, अगर हम कोई किड्स आइटम सेल करते हैं तो हमें एज ऐसी सेलेक्ट करनी है जो कि पेरेंट्स की एज होती है। जैसे कि एज हम ऐसी सेलेक्ट करेंगे, यानी कि ऐसे लोग जो 24 से लेकर 35 या फिर 40 के आसपास हैं, ऐसे लोग पेरेंट्स से रिलेटेड चीज़ों को ज़्यादा परचेज करेंगे। जेंडर जो है वो हम दोनों रखेंगे। ये मैंने जस्ट एग्जांपल के लिए बताया, ऑडियंस के लिए आपको अलग से रिसर्च करना पड़ेगा। ऑडियंस को कैसे रिसर्च करना है उसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक डिटेल के अंदर आधे घंटे की वीडियो बना रखी है, उसको आप ज़रूर चेकआउट कीजिए। उसके बाद में हम आते हैं जेंडर, हमें कौन से जेंडर को हमारी एड दिखानी है, मैन को दिखानी है या फिर वुमेन को दिखानी है। जैसा भी अगर हमारा प्रोडक्ट वुमेन के लिए बना है तो हम वुमेन को दिखाएंगे, अगर हमारा प्रोडक्ट ऐसा है मैन के लिए है तो हम मैन को दिखाएंगे, अगर ऐसा प्रोडक्ट है जो दोनों जेंडर परचेज कर सकते हैं तो हम ऑल को रखेंगे। उसके बाद में हमारा आता है डिटेल टारगेटिंग। ये जितने भी ऑप्शन आप देख रहे हैं ये सारे ऑडियंस का पार्ट हैं। अगर आप ऑडियंस के बारे में, डिटेल टारगेटिंग के बारे में, जैसा कि ऑलरेडी मैंने बताया, एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है, काफ़ी डिटेल के अंदर है वो, उसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं डिटेल टारगेटिंग के बारे में। अब डिटेल टारगेटिंग जैसे ही हम एडिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें डिटेल टारगेटिंग करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब फेसबुक के ऊपर क्या होता है कि काफ़ी अलग-अलग तरह के ऑप्शन अवेलेबल मिलते हैं। जैसे मान लीजिए अगर मेरा सोलर का प्रोडक्ट है, अगर मैं सोलर पैनल सेल करता हूं तो मैं चाहूँगा कि ऐसे लोगों को हमारी एड दिखाई जाए जो सोलर पैनल परचेज कर सकते हैं, जो उनकी एज जो है वो 25 से लेकर 50 के आसपास हो, इसके साथ ही सोलर के अंदर या फिर एनर्जी के अंदर उनका इंटरेस्ट हो। अगर मैं दूसरा एग्जांपल लूँ, मान लीजिए मेरा जो प्रोडक्ट है वो ऐसे लोगों के लिए है जिनके बच्चे 3 से लेकर 5 साल के हैं, यानी कि कोई अगर आप हम एग्जांपल ले सकते हैं टॉयज़ का, जैसे कि जो किड्स से रिलेटेड टॉयज़ होते हैं उनको अगर हम सेल करते हैं तो हमारी जो ऑडियंस है वो रहेगी ऐसे लोग जो पेरेंट्स हैं, ऐसे लोग जो किड्स से रिलेटेड कंटेंट के अंदर इंटरेस्टेड हैं। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। सिमिलर अगर मान लीजिए हमारा कोई हैंडबैग है तो हम वुमेन को टारगेट करेंगे और ऐसे लोगों, ऐसी ऐसी वुमेन को टारगेट करेंगे जिनका इंटरेस्ट हैंडबैग्स के अंदर है। तो यहाँ पर हमारे सामने तीन ऑप्शन अवेलेबल हैं, डेमोग्राफिक, इंटरेस्ट और बिहेवियर। डेमोग्राफिक के अंदर वो सारी चीज़ें आएंगी जो किसी भी पर्सन ने अपनी प्रोफाइल के अंदर ऐड की हैं। आप यहाँ पर जैसे हम डेमोग्राफिक के ऊपर आते हैं, एजुकेशन है, फाइनेंशियल है, लाइफ इवेंट है, पेरेंट्स हैं या फिर रिलेशनशिप्स के रिलेटेड ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेंगे। इसके साथ ही वर्क से रिलेटेड ऑप्शन हमें यहाँ पर मिलेंगे। इसके साथ ही इंटरेस्ट है और बिहेवियर है, यानी कि अगर मान लीजिए अगर मैं हैंडबैग से रिलेटेड कंटेंट को ब्राउज करता हूँ तो जो मेरा इंटरेस्ट है वो हैंडबैग होगा। अगर सिमिलर काइंड ऑफ अगर मैं सोलर से रिलेटेड प्रोडक्ट को ब्राउज करता हूँ या फिर सोलर से सोलर से रिलेटेड कंटेंट को रीड करता हूँ, वीडियोज़ को देखता हूँ, तो जो मेरा इंटरेस्ट है वो हमारा सोलर से रिलेटेड हो जाएगा। अगर हम बिहेवियर की बात करें, बिहेवियर क्या होता है कि ऑनलाइन बिहेवियर मेरा क्या है, जैसे कि मैं ऑनलाइन वीडियो ज़्यादा देखता हूँ या फिर मैं ऑनलाइन परचेज़ ज़्यादा करता हूँ या फिर मैं ऑनलाइन किसी सर्विसेज के लिए इंक्वायरी ज़्यादा करता हूँ, यानी कि मैं किसी फ़ोटोज़ को लाइक ज़्यादा करता हूँ या फिर मैं कमेंट ज़्यादा करता हूँ। ये सारी चीज़ें क्या है, मेरा बिहेवियर है। किस टाइप का फ़ोन मैं यूज़ करता हूँ, किस टाइप के डिवाइसेस को मैं यूज़ करता हूँ, वो सारी चीज़ें क्या है, मेरा ऑनलाइन बिहेवियर है, जो कि फेसबुक के पास में बहुत सारा डाटा अवेलेबल है। तो फेसबुक ईजिली इन सभी चीज़ों को ट्रैक कर पाता है और हम ऐसी ऑडियंस को हमारी ऐड दिखा सकते हैं जो हमसे रिलेटेड हैं। अगर आप इन तीनों के अंदर डिफरेंस जो डिटेल के अंदर जानना चाहते हैं तो अगेन मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है और एक वीडियो है जिसके अंदर स्पेशली सिर्फ और सिर्फ इन तीनों ऑप्शन को मैंने डिटेल के अंदर कवर किया है। अब मैं एग्जाम्पल के लिए लेता हूं कि मान लीजिए मेरे को एक वुमेन हैंडबैग सेल करना है, तो जिसके ऑडियंस हमारी वुमेन रहेगी और ऐसी वुमेन को हम टारगेट करेंगे जो लग्जरी प्रोडक्ट के अंदर इंटरेस्टेड है। तो हम यहाँ पर ऐसे लोगों को हम टारगेट कर सकते हैं जो लग्जरी गुड्स के अंदर इंटरेस्टेड है। जैसे ही हमने चूज़ किया, अब यहाँ पर हमें सजेशन का ऑप्शन मिलता है। जैसे ही आपको सिर्फ एक यहाँ पर कोई भी एक इंटरेस्ट जो भी आपकी ऑडियंस का हो सकता है वो यहाँ पर डालना है, या फिर डेमोग्राफिक आप डाल सकते हो, या फिर बिहेवियर हम डाल सकते हैं। तो ऐसे लोगों को हमें ऐड दिखानी है। उसके बाद में जैसे ही हम सजेशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें आ जाएगा जैसे कि फ्रीक्वेंट इंटरनेशनल ट्रैवलर, या फिर आप देख सकते हैं ऑनलाइन शॉपिंग रिटेल जो जिनका लग्जरी रिजॉर्ट के अंदर इंटरेस्ट है, फर्स्ट क्लास ट्रैवल है, या फिर शॉपिंग मॉल के अंदर इंटरेस्टेड है। तो ऐसे लोगों, ऐसे जो वुमेन हैं उनको हम ऐड यहाँ पर दिखा सकते हैं। जो हमारी ऑडियंस है वो यहाँ पर आपको एस्टिमेटेड ऑडियंस का साइज दिखाई देगा और जो हमारी रीच है यानी कि कितने लोगों को हमारी ऐड दिखाई जाएगी वो आपकी यहाँ पर अवेलेबल देख सकते हैं। इसके बाद में हमें दो ऑप्शन और मिलते हैं, एक्सक्लूड का और नैरो ऑडियंस का। एक्सक्लूड का मतलब है कि हम ऐसी ऑडियंस को एक्सक्लूड कर सकते हैं जिनको हम ऐड नहीं दिखाना चाहते। जैसे कि हम ऐसे लोगों को ऐड नहीं दिखाना चाहते। अगर हम इसका एग्जाम्पल लें, अगर हैंडबैग का है तो हम ऐसे लोगों को ऐड नहीं दिखाना चाहते जो शूज़ के अंदर इंटरेस्टेड हैं, तो हम यहाँ पर एक्सक्लूड कर सकते हैं उन चीज़ों को। उसके बाद में हमारा नैरो ऑडियंस है। नैरो ऑडियंस के अंदर क्या है कि हम एक अपनी ऑडियंस के ऊपर एक फिल्टर लगाते हैं, कि एक कंडीशन लगाते हैं। ऐसे लोग, अब मान लीजिए अब जिनका बिहेवियर है या फिर जिनका इंटरेस्ट है। हमने ऐसे लोगों को टारगेट किया जिनको लग्जरी गुड्स के अंदर इंटरेस्टेड है। अब लग्जरी गुड्स के अंदर जो इंटरेस्ट है वो तो किसी का भी हो सकता है, जो उसको आप उसको अगर आप लग्जरी गुड्स से रिलेटेड वीडियोस देखते हैं या फिर कोई कंटेंट देखते हैं तो हम लग्जरी गुड फेसबुक जो है उसको लग्जरी गुड्स के अंदर काउंट करेगा। लेकिन अब सभी के पास में हैंडबैग या फिर अगर मान लीजिए कोई एक्सपेंसिव हमारा प्रोडक्ट है जो कि चार पाँच हज़ार रुपये का है, तो सब सभी जो लोग हैं वो उस प्रोडक्ट को परचेज नहीं करेंगे। तो हम फिल्टर कैसे करेंगे कि उस प्रोडक्ट को परचेज कौन कर सकता है? तो यहाँ पर हम नैरो ऑडियंस के अंदर जाएंगे, तो हम ऐसे लोगों को टारगेट करेंगे जो कि इंगेज्ड शॉपर हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यानी कि जो इंगेज्ड शॉपर का मतलब होता है कि जो ऑनलाइन चीज़ों को ज़्यादा परचेज करते हैं। फिर कैसे डिसाइड करेगा फेसबुक, जिन्होंने शॉप now button के ऊपर क्लिक किया है पास्ट वीक के अंदर या फिर पिछले कुछ दिनों के अंदर, तो वो हमारे इंगेज शॉपर के अंदर आएंगे। सिमिलर हम कर सकते हैं ऐसे लोग जो आईफोन यूज़ करते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैंने सर्च किया आईफोन, यानी कि अगर यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो आईफोन यहाँ पर क्या इंटरेस्ट, तो इंटरेस्ट किसी का भी हो सकता है, लेकिन हमें क्या चूज़ करना है, या तो हमें बिहेवियर चूज़ करना है और उसके बाद में हम यहाँ पर ये देखिए हमें ऐसे लोगों को चूज़ करना है जो कि आईफोन सेवन को यूज़ करते हैं, आईफोन एस ई को यूज़ करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं आईफोन के काफ़ी अलग अलग मॉडल यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर जो हमारी एस्टिमेटेड ऑडियंस साइज़ है वो काफ़ी कम हो जाएगी। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पर चूज़ करता हूँ ऐसे लोग जो ऐप स्टोर आईओएस या फिर हम करते हैं आईफोन एस ई को यूज़ करते हैं। यहाँ पर जैसे ही मैंने क्लिक किया तो हमारी ऑडियंस है वो काफ़ी कम हो जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ छब्बीस सौ से लेकर तीन हज़ार लेडीज़ हैं या फिर वुमेन हैं जो आईफोन यूज़ करते हैं, प्लस में जिनका लग्जरी गुड्स के अंदर भी इंटरेस्ट है। तो ऐसे ही करके हम एक फ़ोन की लिस्ट निकाल लेंगे और यहाँ पर हम वो ऐड कर देंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। फिलहाल के लिए इसको मैं क्लोज कर देता हूँ, हम सिंपल रखते हैं इस ऐड को। तो मैंने सिंपल चीज़ें डाली, हम सभी को ये ऐड दिखाएंगे जिनका इंटरेस्ट हम कर सकते हैं, जो भी हमें चूज़ करना है वो चीज़ें हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में हमारे सामने लैंग्वेज का ऑप्शन आता है। ये सारी चीज़ें मैं आपको दोबारा रिपीट कर दूं कि ये जो सारी चीज़ें हैं ये हम ऑडियंस के अंदर सीख रहे हैं। सबसे ऊपर हमें लोकेशन डालना है, उसके बाद में नीचे स्क्रॉल करके हमें एज डालनी है, जेंडर डालना है, डिटेल टारगेटिंग के अंदर हमें यूज़र का डेमोग्राफिक, इंटरेस्ट, बिहेवियर जो भी चीज़ें हैं वो हम यहाँ पर डाल सकते हैं। आपको ऑडियंस कैसे रिसर्च करनी है वो ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाई है जिसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। अब हम नीचे स्क्रॉल करके आते हैं और प्लेसमेंट के अंदर, प्लेसमेंट का मतलब है कि जो हमारी ऐड है वो कहाँ पर दिखाई जाएगी, फेसबुक की फीड के अंदर दिखाई जाएगी, फेसबुक स्टोरी के अंदर दिखाई जाएगी, या फिर इंस्टाग्राम स्टोरी के अंदर दिखाई जाएगी, इंस्टाग्राम फीड के ऊपर दिखाई जाएगी, या फिर किसी एप्लीकेशन के ऊपर दिखाई जाएगी, या फिर मार्केट प्लेस में दिखाई जाएगी। यानी कि जो हमारी ऐड है वो कहाँ पर दिखाई जाएगी। अगर आप स्टार्टिंग के अंदर हैं तो आपको एडवांटेज प्लस प्लस प्लेसमेंट जो है वो सिलेक्ट करना है। इसके अंदर फेसबुक क्या करेगा, ऑटोमेटिकली जो हम प्लेसमेंट है, जहाँ पर भी फेसबुक को लगेगा कि यहाँ से हमें रिजल्ट आ सकता है, वहाँ पर हमारी ऐड को दिखा देगा। मैनुअल प्लेसमेंट के अंदर क्या है कि हम पर्टिकुलर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमारी जो ऑडियंस है, हमको लगता है कि हमें इंस्टाग्राम से ज़्यादा रिजल्ट आएगा। जैसे कि अगर हम वुमेन से रिलेटेड कंटेंट है या फिर अगर वुमेन से रिलेटेड प्रोडक्ट है तो हम चूज़ कर सकते हैं इंस्टाग्राम को कि वहाँ पर हमें ज़्यादा रिजल्ट आए, या फिर फैशन से रिलेटेड जो प्रोडक्ट हैं उनके अंदर हम इंस्टाग्राम को चूज़ कर सकते हैं। तो वो हमें देखना है कि हमारा प्रोडक्ट क्या है, हमारी सर्विस क्या है और उसकी जो ऑडियंस है वो हमें किस प्लेटफॉर्म के ऊपर ज़्यादा अवेलेबल मिलेगी, तो वो प्लेटफॉर्म हमें चूज़ करना है। तो इसीलिए स्टार्टिंग के अंदर हमें क्या करना है, एडवांटेज प्लस जो प्लेसमेंट है उसको हम सिलेक्ट करेंगे, यानी कि फेसबुक ऑटोमेटिकली डिसाइड करेगा और वहाँ पर दिखा देगा हमारे एड्स को। अब यहाँ पर अब तक हमने देखा जो कैंपेन लेवल की सेटिंग्स है वो हमने देखा, उसके बाद में हमें अवेयरनेस यानी कि जो हमारी एड सेट लेवल की सेटिंग्स है वो हमने चूज़ की। अब हम नेक्स्ट लेवल के ऊपर आते हैं। जैसे ही हम नेक्स्ट लेवल के ऊपर आते हैं तो अब हमारी एड लेवल की सेटिंग्स आ जाएंगी, यानी कि यहाँ पर हमें एड बनाना है कि हमारा जो एड है वो कैसा दिखेगा, उसके अंदर फोटो क्या होगी, वीडियो क्या होगी, उसके अंदर टेक्स्ट है वो कैसा दिखाई देगा, वो सारी चीज़ें हमें यहाँ पर दिखाई देंगी। तो सबसे ऊपर हमारे कैंपेन का नेम है, उसके बाद में हमें अपना फेसबुक पेज चूज़ करना है, जो ऐड का नेम है सॉरी, उसके बाद में हमें पेज का नेम चूज़ करना है, इंस्टाग्राम अकाउंट हमें यहाँ पर चूज़ करना है। उसके बाद में हम नीचे स्क्रॉल करके आते हैं कि हमारे ऐड का जो फॉर्मेट है वो कैसा रहेगा, सिंगल इमेज या वीडियो रहेगी या फिर कैराउजल रहेगा या फिर कलेक्शन रहेगा। ये अलग अलग टाइप के ऐड हैं। तो जनरली हम सिंगल इमेज या फिर आप वीडियो रन कर सकते हैं या फिर आप कैराउजल का भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं क्या करूँगा, एक सिंगल इमेज या फिर वीडियो को मैं यूज़ करने वाला हूँ। उसके बाद में मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ और जो ऐड क्रिएटिव है यानी कि इमेज के अंदर हमारा जो टेक्स्ट है, वीडियो है, वो सारी चीज़ें कैसे दिखाई देंगी, तो उसको यहाँ पर मैं पहले डिलीट करता हूँ, रिमूव ऑल। उसके बाद में मीडिया के ऊपर हमें क्लिक करना है। अगर आपको इमेज ऐड करनी है तो ऐड इमेज के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपके पास में वीडियो है तो आपको ऐड वीडियो के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर मैं ऐड वीडियो के ऊपर क्लिक करता हूँ और मैं फ़िलहाल के लिए यहाँ पर ये जो सोलर की ऐड है इसको मैं क्लिक करता हूँ और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर ये हमारी ऐड जो वीडियो है वो यहाँ पर आ जाएगी और डन के ऊपर हमें क्लिक करना है। तो जैसे ही हम डन करेंगे तो यहाँ पर हमारी जो ऐड है वो 14 प्लेसमेंट के ऊपर दिखाई जाएगी। 7 प्लेसमेंट जो है वो हमारी feeds, in stream ads, videos, reels के रिलेटेड हैं। 5 प्लेसमेंट जो है वो हमारी स्टोरीज, ऐप्स और साइट्स के रिलेटेड हैं और 2 प्लेसमेंट हमारी सर्च रिजल्ट या फिर इंस्टेंट आर्टिकल से रिलेटेड हैं। उसके बाद में हमारा आता है प्राइमरी टेक्स्ट। प्राइमरी टेक्स्ट क्या होता है? जो हमारी एड्स के ऊपर टेक्स्ट दिखाई देता है वो हमारा प्राइमरी टेक्स्ट होता है। तो यहाँ पर हम प्राइमरी टेक्स्ट कोई भी हमारा जो भी रिलेटेड है हम यहाँ पर डाल देंगे।
तो यहाँ पर जो प्राइमरी टेक्स्ट है वो आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा जो ऐड है उसके ऊपर हमारा प्राइमरी टेक्स्ट दिखाई देगा। प्राइमरी टेक्स्ट को आपको अच्छा लिखना है, इमोजीज का यूज़ करना है, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आपको प्राइमरी टेक्स्ट के अंदर यहाँ पर ऐड करने हैं। उसके बाद में हमें नीचे स्क्रॉल करना है। एड डेस्टिनेशन का मतलब है कि यूज़र अगर हमारी ऐड के ऊपर देखता है तो वो यूज़र कहाँ पर जाएगा, वो हम एड डेस्टिनेशन कर सकते हैं, जो कि ये हमारी अवेयरनेस की ऐड है, इसलिए हमें जो ये ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद में हम नीचे स्क्रॉल करते हैं और वेबसाइट ट्रैकिंग हम नहीं करेंगे क्योंकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हमारी ऐड दिखाना चाहते हैं। और लैंग्वेज है वो हम यहाँ पर सिलेक्ट नहीं करेंगे और जो डेस्टिनेशन है उसको हम सिलेक्ट कर सकते हैं कि जो भी हमारी वेबसाइट है उसका हम लिंक यहाँ पर डाल सकते हैं। और जैसे हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो हम यहाँ पर अपनी वेबसाइट चूज़ कर सकते हैं और ऐड का प्रीव्यू है वो आप राइट साइड में देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम कोई भी रैंडम वेबसाइट हम डाल सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद में हमें क्या करना है कि राइट साइड के अंदर आपको जो हमने ऐड बनाई है वो ये आपको यहाँ पर दिखाई देगी, कैसी वो हमारी ऐड यूज़र को दिखाई देगी, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और एडवांस प्रीव्यू के ऊपर हम क्लिक करते हैं तो हमारी ऐड का जो प्रीव्यू है वो आप डिटेल में देख सकते हैं कि कौन सी लोकेशन के ऊपर, यानी कि कौन सी प्लेसमेंट के ऊपर हमारी ऐड किस टाइप से दिखाई देगी, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये हमारी स्टोरी की प्लेसमेंट है, रील की प्लेसमेंट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। लर्न मोर के ऊपर अगर यूज़र क्लिक करेगा तो वो हमारी वेबसाइट के ऊपर चला जाएगा, जो भी वेबसाइट हमने डाली है। आप सेम यहाँ पर देख सकते हैं फेसबुक रील्स के अंदर कैसा दिखाई देगा, सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर अवेलेबल हैं। फेसबुक रील्स के अंदर हमारा कैसा दिखाई देगा, तो सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर अवेलेबल हैं। यहाँ से मैं इसको क्लोज करता हूँ। अब हमें क्या करना है कि हमें जैसे ही हम पब्लिश के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारी एड पब्लिश हो जाएगी। अब अगर आपका नया अकाउंट है तो यहाँ पर जैसे ही हम पब्लिश के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे पास में डेबिट और क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन आएगा और हमें नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर हमें अपनी डिटेल डालनी है। यहाँ पर हमें अपने जो कार्ड है, फिलहाल के लिए दो ही कार्ड अवेलेबल जो एक्सेप्टेबल हैं, वीज़ा कार्ड और मास्टर कार्ड। यहाँ पर आपको अपने कार्ड के कार्ड का नंबर डालना है, कार्ड और कार्ड का नेम डालना है, नंबर डालना है और जो मंथ एक्सपायरी डेट की जो मंथ है और सीवीवी है वो हमें डालना है और हमें सेव के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही हम सेव के ऊपर क्लिक करेंगे तो वेरिफिकेशन के लिए एक ओटीपी आएगा, वो हमें एक्सेप्ट करना है। उसके बाद में हम अपने ऐड के अंदर पेमेंट ऐड कर सकते हैं और हमारी जो ऐड है वो पेमेंट ऐड करने के बाद ही रन होना स्टार्ट होगी, क्योंकि इसीलिए ये ऐड है कि हम फेसबुक को कुछ पैसे दे रहे हैं हमारी ऐड को रन करने के लिए। तो जैसे ही हमने पब्लिश के ऊपर क्लिक किया तो हमारी ऐड जो है वो यहाँ पर बन जाएगी। अब हमारी ऐड तो बन चुकी है, अब हमें क्या करना है, इन चीज़ों को हमें समझना है। सबसे ज़रूरी है कि फेसबुक का डैशबोर्ड है वो थोड़ा सा और मैं आपको समझा दूं। जैसे ही हम यहाँ पर इन थ्री लाइंस के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो फेसबुक के जितने भी ऑप्शन इंपॉर्टेंट ऑप्शन है वो सारे आपको यहाँ पर मिलेंगे। एड्स मैनेजर है, इवेंट मैनेजर है, बिजनेस सेटिंग है, एड अकाउंट सेटिंग्स है, ऑडियंस है, अकाउंट की क्वालिटी है, बिलिंग है, जो यानी कि हमें पैसे कहाँ से ऐड करने, बिलिंग के ऊपर हम जाएंगे और यहाँ पर हम पैसे ऐड कर सकते हैं। बाकी की जो सेटिंग्स हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आपके रिक्वायर्ड हैं तो उन सेटिंग्स के ऊपर जाकर आप उनके बारे में और ज़्यादा डिटेल के अंदर जान सकते हैं। तो हमारे लिए तीन सेटिंग्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ads manager, ad account settings और हमारा बिलिंग। जैसे ही हम बिलिंग के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम अपनी जो बिलिंग की डिटेल है वो हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। पेमेंट की सेटिंग्स, बिलिंग की डिटेल सारी हमारी यहाँ पर मिलेंगी। पेमेंट सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर हम पेमेंट ऐड कर सकते हैं। अगर आपको बाकी और डिटेल के अंदर चीज़ें और ज़्यादा डिटेल के अंदर सीखनी है तो मैंने प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया है। अब हम आते हैं, तो ये सारी चीज़ें हमने इसके अंदर कवर की। अब दो चीज़ें हमारी और रहती हैं, तो हमने यहाँ पर देखा कि जो Facebook ads की रिसर्च है वो हमें कैसे करनी है। ये तो हमें पता लग गया कि Facebook ads कैसे बनानी है। अब Facebook ads की रिसर्च करने के लिए एक टूल है हमारा Facebook ads लाइब्रेरी। जैसे ही आप Facebook ads लाइब्रेरी गूगल के ऊपर सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहला लिंक मिलेगा Facebook ads लाइब्रेरी। अब Facebook ads बनाने से पहले आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि आपकी इंडस्ट्री के अंदर किस टाइप की जो Facebook ads हैं वो चलती हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, Facebook ads लाइब्रेरी को एक्सप्लोर करना है। Facebook ads लाइब्रेरी बनाने से पहले जो फेस सॉरी Facebook ads बनाने से पहले आपको Facebook ads लाइब्रेरी को एक्सप्लोर करना है, जिससे कि आपको एक आइडिया हो जाएगा कि जो हमारी एड्स हैं वो कैसी बनेंगी या फिर हमें एड्स कैसी बनानी है। तो यहाँ पर हमें कंट्री जो है इंडिया सेलेक्ट करनी है, जो एड एड कैटेगरी जो है उसके अंदर हम ऑल सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जिस भी टाइप की हमारी एड है, जैसे कि मान लीजिए अगर हमें शूज़ को प्रमोट करना है, अगर हम शूज़ सेल करना चाहते हैं तो हम शूज़ डालेंगे और यहाँ पर हम सर्च करेंगे। जैसे ही हम सर्च करेंगे तो शूज़ से रिलेटेड जो एड्स हैं जो फेसबुक के ऊपर इंडिया के अंदर जो चल रही हैं वो सारी एड्स यहाँ पर आ जाएंगी। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जिस भी टाइप की शूज़ की एड यहाँ पर चल रही हैं वो आ जाएंगी। अगर आप कोई हैंडबैग सेल करना चाहते हैं तो हैंडबैग आप यहाँ पर सर्च कीजिए तो यहाँ पर हैंडबैग आ जाएंगी। जिस भी टाइप का अगर आपका प्रोडक्ट है उससे रिलेटेड आपको यहाँ पर वो प्रोडक्ट का नेम या फिर कीवर्ड या फिर अगर आपका कोई कंपटीटर है तो आप कंपटीटर को भी यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर कोई आपका कंपटीटर है, जैसे कि मान लीजिए मैं अमेजन की एड देखना चाहता हूँ कि अमेजन की एड्स कैसी दिखाई देती हैं, कौन सी एड अमेजन ने रन कर रखी है, तो अमेजन डाला, यहाँ पर हमने अमेजन इंडिया जो पेज है वो हमने सेलेक्ट किया और आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो इससे क्या होगा कि आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि जो एड है वो हमें कैसी एड्स बनानी है, तो वो सारा आइडिया आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अगर आप Facebook ads लाइब्रेरी के बारे में और ज़्यादा डिटेल के अंदर जानना चाहते हैं तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, मैं आप यहाँ पर देख सकते हैं। Facebook ads लाइब्रेरी के ऊपर ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना रखी है, आप कॉम्पिटिटर के ऑडियंस को कैसे टारगेट कर सकते हैं उसके ऊपर भी मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है। तो इन सभी वीडियोज़ के लिंक और प्लेलिस्ट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएंगे, जिससे कि आपको काफ़ी हेल्प होगी Facebook ads को और ज़्यादा डिटेल में सीखने के लिए। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो देखने के बाद में Facebook ads के बारे में काफ़ी नॉलेज मिली होगी और आपको Facebook ads रन करना ज़रूर आ गया होगा। अगर आपका कोई भी सुझाव है, सजेशन है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइए। ऐसी ही और हेल्पफुल वीडियोज़ के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे किसी और नेक्स्ट वीडियोज़ के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद।